हेलो एवरीवन, FINALRevision में आपका स्वागत है और मैं हूं Yash. आज का हमारे यह लेक्चर मंथली CurrentAffairs का है। इसमें हम नवंबर 2021 के सारे CurrentAffairs देखेंगे। चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहला आर्टिकल है रिवर सिटीज अलायंस के बारे में। यह इनिशिएटिव मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति और ministry of housing and urban affairs का है। रिवर सिटीज अलायंस एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है जहां ऐसे सभी शहर आके मिलेंगे जिनमें से रिवर्स होकर गुजरती हैं, और ये सभी आपस में न्यू आइडियाज़ को डिस्कस करेंगे ताकि रिवर्स को अच्छे से मैनेज किया जा सके, और ये गवर्नमेंट एस्पेक्ट्स को भी स्ट्रेंथन करेंगे। इनका फोकस तीन थीम पर होगा, नेटवर्किंग, कैपेसिटी बिल्डिंग और टेक्निकल सपोर्ट। इसका secretariat national institute of urban affairs में है। रिवर सिटीज अलायंस को support national mission for clean Ganga से मिलेगा। अगला आर्टिकल है सोफा रिपोर्ट के बारे में, state of food and agriculture report 2021। ये FAO food and agriculture organisation के द्वारा जारी की गई है। इसकी थीम थी making agri food system more resilient to shocks and stresses. ये सोफा रिपोर्ट फूड और एग्रीकल्चर से संबंधित इश्यूज को साइंटिफिकली असेस करती है। इसमें कहा गया है कि टोटल लैंड का 37% एग्री फूड सिस्टम में कवर होता है। अब एग्री फूड सिस्टम क्या होता है? तो इसमें एग्रीकल्चर के प्रोडक्ट्स का production, storage, processing, transport, distribution और कंजप्शन, ये सारी प्रोसेस आती हैं। इस रिपोर्ट में कहा गया कि दुनिया में एंथ्रोपोजेनिक मतलब मानव द्वारा ग्रीन हाउस गैस का 1/3 उत्सर्जन एग्री फूड सिस्टम के द्वारा होता है। आगे एक नोट है कि एससीओ की मीटिंग हुई है नूर सुल्तान कजाकिस्तान में। अगला आर्टिकल है डीप डाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में। यह साइबर सुरक्षित भारत के तहत नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन का इनिशिएटिव है। यह ministry of electronic and information technology के अंतर्गत आता है। डीप डाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम में 6 दिन की ट्रेनिंग ऑफिसर्स को दी जाएगी जो साइबर सुरक्षा से संबंधित है, ताकि वे आगे जाकर लोगों को अवेयर कर सकें साइबर सिक्योरिटी के क्षेत्र में। आगे बात करते हैं ग्रीन एनर्जी कोलेबोरेशन के बारे में। ये इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के मध्य कोलेबोरेशन है। इसमें साइंस एंड टेक का कोलेबोरेशन किया है इन्होंने। इसी के तहत न्यूटन भाभा फंड भी बनाया गया है। आगे बात करते हैं नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम के बारे में। ये स्कीम 2021-22 से 2025-26 तक आगे बढ़ा दी गई है, मतलब पहले से चली आ रही है स्कीम। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की स्कीम है। इसमें 1 ईयर प्रोग्राम के अंतर्गत यंगस्टर्स को स्किल्स प्रोवाइड की जाती हैं। अब ये यंगस्टर्स ग्रेजुएट हो सकते हैं इंजीनियरिंग के, ह्यूमैनिटी के, कॉमर्स के, साइंस के, सभी क्षेत्रों के ग्रेजुएट्स को यहाँ पर स्किल प्रोवाइड की जाती है।
आगे जानते हैं मैसूर डिक्लेरेशन क्या है। ये इंडिया के लिए ही है। इसमें पंचायतों के द्वारा कॉमन मिनिमम सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी, मतलब पंचायत के एम्प्लॉयज़ सभी लोगों को एफिशिएंट सर्विस डिलीवरी देंगे। इस डिक्लेरेशन में अभी तक 16 राज्यों ने साइन कर दिए हैं। आगे है दोस्ती ट्राइलैटरल एक्सरसाइज। ये कोस्ट गार्ड एक्सरसाइज है जो कि इंडिया, मालदीव और श्रीलंका के मध्य होती है। हर दो साल में होती है ये एक्सरसाइज। दोस्ती ट्राइलैटरल एक्सरसाइज में एक्सीडेंट्स को कम करना, ऑयल स्पिल को कम करना आदि एम होते हैं। आगे है एसडीजी अर्बन इंडिया इंडेक्स। यह इंडो जर्मन कॉपरेशन के तहत नीति आयोग द्वारा शुरू किया गया इनिशिएटिव है। इसमें अर्बन लोकल बॉडीज को एसडीजीज के तहत किए गए कार्यों के तहत उन्हें 0 से 100 के स्कोर पर रैंकिंग करना है। इस इंडेक्स में टॉप किया है शिमला, कोयम्बटूर, चंडीगढ़ और कोच्चि ने, तथा सबसे लास्ट में या वर्स्ट श्रेणी में है धनबाद, मेरठ, ईटानगर, गुवाहाटी और पटना। अब एक फैक्ट कि रानी गाइदिन्ल्यू ट्राइबल फ्रीडम म्यूजियम कहाँ बन रहा है? मणिपुर में। आगे बताइए ए के टू जीरो थ्री के बारे में। ये गन है जो रशिया द्वारा डिजाइन की गई है तथा इंडिया में बनेगी है। Indo Russia rifle private limited के द्वारा बनेगी और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड इसमें सहायता करेगा। आगे है भारत गौरव स्कीम। इसके तहत टूरिज्म के लिए ट्रेन चलेगी जो प्राइवेट एंटिटी के द्वारा भी चलाई जा सकती है और गवर्नमेंट द्वारा ट्रेन भी चलाई जाएगी। इसमें यात्रा का अमाउंट पैसेंजर पे करेगा और ट्रेन सारी यात्राएं कराएगी उसे। अगला आर्टिकल है फास्टेस्ट स्पिनिंग व्हाइट ड्वार्फ के बारे में। व्हाइट ड्वार्फ मतलब सफ़ेद तारा। इसे नाम दिया गया है लामोस J zero two four zero plus one nine five two. आगे बताइए कौन सा देश बिटकॉइन सिटी बना रहा है, मतलब यहाँ पर बिटकॉइन की माइनिंग की जाएगी। आंसर है एल साल्वाडोर। आगे बताइए माटोसिन्होस मैनिफेस्टो के बारे में। माटोसिन्होस एक पुर्तगाली देश है। इस मैनिफेस्टो में यूरोप के देश स्पेस में अपनी पहुंच बढ़ाने पर चर्चा करेंगे। इसमें तीन एक्सेलरेटर्स होंगे। पहला स्पेस फॉर ग्रीन फ्यूचर, दूसरा rapid and resilient crisis response और तीसरा है प्रोटेक्शन ऑफ स्पेस असेट। आगे जानते हैं इंदिरा गांधी पीस प्राइज के बारे में। यह इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा 1986 से दिया जा रहा है। इस वर्ष इंदिरा गांधी पीस प्राइज प्रथम फाउंडेशन को मिला है। इसमें 25 लाख रुपए की इनाम राशि दी जाती है। यह पीस प्राइज विभिन्न क्षेत्रों में काम करने के लिए दिया जाता है, जैसे यदि किसी संस्था ने पीस को डेवलप किया है, साइंटिफिक डेवलपमेंट किया है, ह्यूमैनिटी के क्षेत्र में काम किया है, इकोनॉमिक ऑर्डर को बनाए रखने के क्षेत्र में काम किया है, तो उसे यह प्राइज दिया जाता है। ये किसी संस्था को या एक किसी व्यक्ति को भी दिया जा सकता है।
आगे है UNESCO ABU peace media award 2021। यह अवार्ड दूरदर्शन तथा ऑल इंडिया रेडियो को दिया गया है। यहाँ पर एबीयू का मतलब है एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन। यह अवार्ड एम करता है to highlight and promote the crucial role of independent ethical journalism and citizen media literacy for building positive peace in human mind. यहाँ पॉजिटिव पीस का मतलब है इक्विटेबल एंड फेयर सोसाइटी को बनाए रखना। तो याद रखिएगा एबीयू पीस मीडिया अवार्ड मिला है Doordarshan and all India radio को। आगे जानते हैं टी फॉर पी इनिशिएटिव के बारे में। Together for peace initiative. It aims to build and sustain positive peace, मतलब यह भी इक्विटेबल और फेयर सोसाइटी को बनाने की बात करता है। यह भी यूनेस्को का इनिशिएटिव है जिसमें उसने जापान और थाईलैंड के साथ कोलेबोरेट किया है। आगे जानते हैं सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के बारे में। ये 2020 में बनाई गई। ये एक सांविधिक निकाय है जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 के तहत बना है। It aims to promote, protect and enforce consumer rights. अब इसके कुछ अधिकार भी हैं। यदि कोई कंपनी स्टैंडर्ड के अनुसार काम नहीं कर रही और फिर भी अपने प्रोडक्ट को बेचती है तो उसके खिलाफ इन्वेस्टिगेट करना, ऑर्डर रिकॉल करना, डिसकंटिन्यू करना उसे और पेनल्टी लगाने जैसे इसको अधिकार होते हैं। आगे आता है national scheme for comprehensive rehabilitation of beggars. ये भिक्षावृत्ति में लगे व्यक्तियों की सहायता के लिए स्माइल स्कीम के एक पार्ट के रूप में चल रही है। आगे है global state of democracy report 2021। यह रिपोर्ट जारी करता है international initiative for democracy and electoral assistance. इसका हेडक्वार्टर स्टॉकहोम्स में है। ये अंतर सरकारी निकाय है तथा इंडिया भी इसका मेंबर है। यूनाइटेड नेशंस में से ऑब्जर्वर का स्टेटस प्राप्त है। अब अपनी डेमोक्रेसी रिपोर्ट में यह कंट्रीज को दो हिस्सों में बांटता है, डेमोक्रेटिक कंट्रीज और non democratic countries. Global state of democracy report 2021 कहती है कि 2020 में सभी देश डेमोक्रेसी से दूर जा रहे हैं। इसका एग्जाम्पल ब्राज़ील और इंडिया जैसी बड़ी डेमोक्रेसी भी हैं। आगे है होमोसेप। ये होमोजिनाइजर ऑफ सेप्टिक टैंक है। इसे आईआईटी मद्रास ने डेवलप किया है। ये सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए रोबोट के यूज़ की बात करता है, मतलब एक रोबोट है ये। अब इससे पहले भी सेप्टिक टैंक को साफ करने के लिए मनुष्य के द्वारा ना किया जाए उसके लिए अन्य कार्यक्रम भी चलाए गए थे। इसमें है prohibition of employment as manual scavengers and their rehabilitation act 2013, Rashtriya Garima Abhiyan, prevention of atrocity act 1989। इन सभी एक्ट्स को लागू करने में होमोसेप बहुत मदद करेगा।
इस वर्ष लिथुआना न्यूज़ में था क्योंकि इसने ताइवान को एम्बेसी के लिए अलाउ कर दिया है। आगे है क्रिप्टोकेरिया मुथुवेरियाना। यह केरल में मिली पेड़ की न्यू स्पीसीज है। यह क्रिप्टोकेरिया जीनस से बिलोंग करती है। इसका नाम मुथुवर ट्राइब के नाम पे दिया गया है, जिसका मतलब होता है पीठ पर वजन लेकर चलने वाले लोग। यह पेड़ लॉरेंसिया फैमिली से बिलोंग करता है। अगला आर्टिकल है ऑपरेशन मोल्टन मेटल के बारे में। ये हांगकांग से एयर कार्गो रूट से आने वाले स्मगल्ड गोल्ड को पकड़ने के लिए ऑपरेशन था जो सक्सेसफुल रहा। ये कंडक्ट कराया था डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने। डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस 1957 में बनी एंटी स्मगलिंग एजेंसी है। इसकी nodal ministry central board of indirect taxes and custom है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत। आगे जानते हैं इन्फिनिटी फॉरम के बारे में। इसमें फिनटेक या फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने की बात की जाती है, जहां पर various leaders and stakeholders भाग लेंगे और फिनटेक या फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज के क्षेत्र में इनोवेशन और टेक्निकल आइडियाज़ को सुझाएंगे। और फिनटेक क्या होता है? फाइनेंशियल सेक्टर्स में जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है उनमें टेक्नोलॉजी के यूज़ को बढ़ावा देना ही फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी या फिनटेक कहा जाता है। इसे होस्ट किया जाएगा international financial services centre authority के द्वारा। आगे जानते हैं जाफना कल्चरल सेंटर के बारे में। ये कल्चरल सेंटर नॉर्दर्न श्रीलंका में बन रहा है। इसमें इंडिया ने 11 बिलियन का ग्रांट दिया है, लेकिन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है ये। आगे है ऑपरेशन संकल्प, जो जून 2019 में शुरू हुआ। गल्फ ऑफ ओमान या हॉर्मुज जल संधि के पास ऑयल ट्रेड को सुरक्षित रखने के लिए इंडियन नेवी के द्वारा शिप भेजी जाती है इस ऑपरेशन के तहत, ताकि इंडिया से सिक्योर ट्रेड को बढ़ावा मिले। आगे आता है special credit linked capital security scheme. इसमें सर्विस सेक्टर के एंटरप्राइज को सरकार द्वारा कैपिटल या एसेट खरीदने में 25% की सब्सिडी दी जाती है। इसमें एसेट्स के अंतर्गत प्लांट्स और मशीनरीज भी आते हैं। अगला आर्टिकल है टाइट ऑयल के बारे में। तो दो कंपनीज हैं, केर्न ऑयल एंड गैस तथा यूएस बेस्ड हैलीबर्टन कंपनी। इन दोनों ने मिलकर पार्टनरशिप साइन की है, जिसमें ये मिलकर वेस्टर्न राजस्थान मतलब लोअर बारमेड़ हिल्स में सेल ऑयल या सेल गैस का एक्सप्लोरेशन करेंगे। ये सेल ऑयल ही टाइट ऑयल कहा कहलाता है क्योंकि ये चट्टानों में बहुत टाइट दरारों में छिपा होता है, जिन्हें पाइप्स के माध्यम से निकाला जाता है। आगे बात करते हैं रेजांगला के बारे में, जो लद्दाख में चुसुल गांव और स्पांगुर लेक के बीच में स्थित है। ये 1962 में हुई बैटल ऑफ रेजांगला के लिए फेमस है। यहाँ पर 13 कुमाऊं रेजिमेंट ने फाइट किया था। अब बताइए जिरकोन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल किसकी है? ये रसिया की मिसाइल है।
आगे जानते हैं ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के बारे में, एएसडी। इंडियन रिसर्चर्स ने एएसडी के बेटर ट्रीटमेंट के लिए सिक्स बी आई ओ नामक कंपाउंड डेवलप किया है। अब ऑटिज्म का मतलब इसमें यह होता है कि समय के साथ जब ब्रेन का सही डेवलपमेंट नहीं हो सकता, इसका रिजल्ट ये होता है कि बच्चे सोशली इनएक्टिव होते हैं, इंटरेक्शन कम कर पाते हैं और कम्युनिकेशन स्किल्स भी उनकी डेवलप नहीं होती। दुनिया में 106 में से एक बच्चा एएसडी या ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से पीड़ित है। अब हाल ही में Indian Ocean naval symposium news में था। आगे बताइए सब्ज बुर्ज कहाँ है? ये मुगलकालीन मकबरा है जो दिल्ली में स्थित है। 1530 ईस्वी में इसे बनाया था। इसमें डबल डोम सीलिंग उपस्थित है। आगे जानते हैं ब्राइबरी रिस्क मैट्रिक्स 2021 के बारे में। ये ट्रेस द्वारा जारी किया गया। ट्रेस एक anti bribery standard setting organisation है। अब यहाँ ब्राइबरी मतलब एक तरह से घूस लेने की बात कही जा रही है। ये ब्राइबरी कब होती है? जब कोई भी बिजनेस अपने किसी भी फाइल के क्लियरेंस के लिए गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से कांटेक्ट करता है, उस कंडीशन में ये ब्राइबरी के केस ज़्यादा देखने मिलते हैं। ब्राइबरी रिस्क मैट्रिक्स के अनुसार नॉर्थ कोरिया, तुर्कमेनिस्तान, वेनेजुएला और इरिट्रिया सबसे हाई रिस्क पर है तथा इंडिया का स्थान बयासीवां है। पहले ये स्थान 2020 में सतहत्तरवां था, मतलब इंडिया की स्थिति कमजोर हो रही है। आगे जानते हैं digital India land record modernisation programme के बारे में। ये 2008 में सेंट्रल सेक्टर की स्कीम है। इसमें सारे लैंड रिकॉर्ड्स को डिजिटलाइज करना है। आगे स्टार प्रोग्राम या स्टार प्रोजेक्ट भी न्यूज़ में था, जिसे वर्ल्ड बैंक द्वारा एड प्रोवाइड की गई है। इसे हम पहले ही देख चुके हैं। आगे जानते हैं पोचमपल्ली विलेज के बारे में। ये तेलंगाना का विलेज है जिसे one of the best tourism village के रूप में सेलेक्ट किया है यूनाइटेड नेशन डब्ल्यूटीओ ने, United Nation World Tourism Organisation ने, जिसकी स्थापना 1975 में हुई थी। अब पोचमपल्ली जो विलेज है वो सिल्क सिटी के रूप में जाना जाता है और यहाँ की इकात टेक्नोलॉजी बहुत फेमस है। अब यहाँ पर United Nation World Tourism Organisation ने जो इसको बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा दिया है वह इन आधारों पर देता है। पहला, tourism preserves culture and tradition, celebrating biodiversity, opportunity तथा सेफ गार्ड बायोडाइवर्सिटी। ये चार आधार हैं टूरिज्म प्लेस का स्टेटस देने में। आगे है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल। ये सातवां फेस्टिवल है। पहला फेस्टिवल 2015 में मनाया गया था। इसे ministry of science and technology तथा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस और विज्ञान भारती के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसकी इस बार की थीम थी celebrating creativity in science, technology and innovation for prosperous India. अब यहाँ पर विज्ञान भारती या विभा के बारे में जान लेते हैं। तो ये 1991 में शुरू किया गया मूवमेंट है जिसे आईआईटी मद्रास द्वारा शुरू किया गया था। इसमें यंग साइंटिस्ट को प्रोत्साहित किया जाता है ताकि वे इनोवेशन में अपना योगदान दें। ये स्वदेशी साइंस मूवमेंट है।
आगे जानते हैं द्वारे राशन स्कीम के बारे में। ये शुरू किया गया है बंगाल की सरकार के द्वारा, राशन एट डोर स्टेप। सरकार हर राशन डीलर को एक लाख की सब्सिडी देगी ताकि वे गाड़ी खरीद सकें और अपने राशन को लोगों के घर जाकर डिलीवर कर सकें। आगे जानते हैं जीएम वाजपेयी समिति क्यों न्यूज़ में थी? तो इंश्योरेंस बिजनेस के डेवलपमेंट को असेसमेंट करने के लिए समिति बनाई गई थी, जिसने अपनी रिपोर्ट सौंपी है international financial service central authority को। आगे है सिटमैक्स। ये श्रीलंका, इंडिया और थाईलैंड की नेवल एक्सरसाइज है जो अंडमान सी में कंडक्ट की गई। सिटमैक्स की शुरुआत 2019 से हुई थी। सबसे पहले इसे इंडिया ने होस्ट किया था और इस वर्ष अंडमान सी में इसे थाईलैंड ने होस्ट किया है। आगे जानते हैं नीरा के बारे में, national interlinking of river authority. इसके हेड सचिव स्तर के अधिकारी होते हैं। ये रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट बढ़ाने के लिए काम करता है। मतलब अभी रिवर लिंकिंग के लिए नीरा आ गया। इससे पहले जो रिवर लिंकिंग का काम करता था वो आया था नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी, तो इसे रिप्लेस किया है नीरा ने और ये स्वयं से फंड भी रेज कर सकता है रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट के लिए। अगला आर्टिकल है निराकार स्वयं शासित वैद्यशाला के बारे में। ये आईआईटी कानपुर ने स्थापित की है। मतलब एक वेसल है ये जिसे गंगा नदी में स्थापित किया जाएगा और जो पानी की क्वालिटी को ऑब्जर्व करेगा। क्वालिटी में यह पीएच वैल्यू, कंडक्टिविटी और पानी में उपस्थित ऑक्सीजन की मात्रा को देखेगा। अब इसमें एक वर्ड है स्वयं शासित, मतलब ये जो अपने कार्य करने के लिए एनर्जी है वह स्वयं से ही जनरेट करेगा। इसमें सोलर पैनल्स भी लगे हुए हैं। आगे जानते हैं पीएनएस टुगरिल के बारे में। पीएनएस है मतलब यह चाइना ने ही बनाया होगा, तो चाइना ने यह फ्रिगेट वारशिप पाकिस्तान को दिया है। इसमें स्टील्थ कैपेबिलिटी है। आगे आता है नोरोवायरस। यह एक स्टमक बग है जो पेट के विकार उत्पन्न करता है। ये भी एक जूनोटिक डिजीज है जो एनिमल से ह्यूमन में फैल सकती है और ह्यूमन टू ह्यूमन भी संक्रमित होती है, मतलब संक्रामक रोग है। इसका कोई भी इलाज नहीं है। यह भी कोरोना की तरह ही यदि किसी की इम्यूनिटी अच्छी है तो ही वह रिकवर कर पाता है। इसमें इंटेस्टाइनल डिजीज होती है और इससे खतरा बच्चों, बूढ़ों और उनको है जिनका इम्यून सिस्टम कमज़ोर है। आगे जानते हैं आरबीआई के बारे में। तो आरबीआई ने इस month RBI retail direct scheme launch की है, जिसमें गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने की प्रक्रिया को आसान बना दिया गया है। इसके लिए रिटेल डायरेक्ट अकाउंट खोलकर डायरेक्ट उससे बैंक लिंक किया जा सकता है और वहां पर इन्वेस्ट किया जा सकता है या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदी या बेची जा सकती हैं।
और आरबीआई ने दूसरी चीज़ की है, आरबीआई इंटीग्रेटेड ऑम्बड्समैन स्कीम। अब ऑम्बड्समैन का क्या मतलब है वो जान लेते हैं पहले। तो यदि किसी संस्था का जो ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म है उससे कोई भी व्यक्ति संतुष्ट नहीं है उसके निर्णय से, तो उसके खिलाफ वह व्यक्ति आगे ऑम्बड्समैन पर अपनी शिकायत दर्ज कर रहा है। मतलब ऑम्बड्समैन एक पब्लिक अथॉरिटी होती है। अब होता क्या था कि आरबीआई के द्वारा रेगुलेट जितनी भी संस्थाएं थी, बैंक, एनबीएफसीज, उन सभी के लिए अलग-अलग ऑम्बड्समैन होते थे। लेकिन अब आरबीआई के द्वारा कहा गया है कि आरबीआई द्वारा रेगुलेट सारे बैंक्स, एनबीएफसी या जितनी भी संस्थाएं हैं उनके लिए केवल एक ही ऑम्बड्समैन काम करेगा। यह है वन नेशन वन ऑम्बड्समैन। आगे जानते हैं नेशनल मॉन्यूमेंट अथॉरिटी के बारे में। यह मिनिस्ट्री ऑफ Culture के अंतर्गत 2010 में स्टैब्लिश किया गया था। ये एक सांविधिक निकाय है जो ancient monument and archaeological society and remains act 2010 के अंतर्गत स्टैब्लिश किया गया। अब जानते हैं इंटरनेशनल मीथेन एमिशन ऑब्जर्वेटरी के बारे में। ये यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा बनाई गई। इस इनिशिएटिव को जी ट्वेंटी समिट में सामने रखा गया था। अब इस मंथ जेबी कृपलानी के बारे में भी बात की गई थी, तो इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है माई टाइम्स। इन्हें आचार्य कृपलानी भी कहा जाता है। आगे बताइए हजारा कम्युनिटी किस देश की है? यह सुन्नी मुस्लिम कम्युनिटी है जो अफगानिस्तान की है। आगे रानी कमलापति कौन थी? तो गोंड रानी थी, 18वीं सदी की ये। राजा निजाम शाह की 7 रानियों में से एक थी। इन्हें last Hindu queen of Bhopal भी कहा जाता है। अभी हाल ही में भोपाल के हबीबगंज रेलवे स्टेशन को रानी कमलापति रेलवे स्टेशन नाम दिया गया है। आगे जानते हैं केसर ए हिंद के बारे में। यह अरुणाचल प्रदेश की स्टेट बटरफ्लाई घोषित की गई है। ये एवरग्रीन फॉरेस्ट में रहती है। इसका हैबिटेट भारत के अलावा नेपाल, भूटान, म्यांमार, लाओस, वियतनाम और साउथ चाइना में भी मिलता है। आईयूसीएन की लिस्ट में यह नियर थ्रेटन्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 2 में भी उपस्थित है। आगे जानते हैं ऑक्टाकॉप्टर के बारे में। ये एक ड्रोन है जिसे C S I R national aerospace laboratories ने डेवलप किया है। इसकी कैपेसिटी 50 किलो की है, मतलब ये 50 किलो का भार उठा सकता है। हाल ही में इसे वैक्सीन डिलीवरी के लिए यूज़ किया गया था। आगे जानते हैं कामो ओलेवा के बारे में। ये एक क्वासी सैटेलाइट है और पृथ्वी के आसपास चक्कर लगाता है। क्वासी सैटेलाइट का मतलब क्या होता है? ये नेचुरल सैटेलाइट ही होते हैं, लेकिन इसका कंफर्म नहीं होता कि ये सैटेलाइट है या फिर किसी क्षुद्र ग्रह का कोई हिस्सा, इसीलिए इन्हें क्वासी सैटेलाइट कह दिया जाता है।
आगे है डार्ट मिशन ऑफ नासा। इसमें एस्टेरॉयड को उसके पाथ से विस्थापित करने के लिए टेस्ट मिशन किया जा रहा है नासा के द्वारा। ये फाल्कन 9 रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। इसमें डायमॉर्फस नामक एस्टेरॉयड को उसकी स्थिति से विस्थापित करने के लिए डार्ट मिशन लॉन्च किया जाएगा। आगे जानते हैं लैंड रेसेस के बारे में। लैंड रेसेस उन देसी बीजों को कहते हैं जो कि प्राचीन काल से अभी तक सरवाइव कर रहे हैं। मतलब इन देसी बीजों में विभिन्न परिवर्तन को सहने की क्षमता है, मतलब किसी भी कंडीशन में सरवाइव कर सकते हैं, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट के सिद्धांत पर काम करते हैं। ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि राही बाई पोपेरे को पद्म अवार्ड दिया है उन्हें इसी सीड्स को सहेज कर रखने के काम के लिए। इन्हें सीड मदर भी कहा जाता है। आगे जानते हैं क्लाइडेबैक डिक्लेरेशन के बारे में। यूनाइटेड किंगडम ने कॉप 26 में ग्लासगो में अनाउंस किया कि क्लाइडेबैक डिक्लेरेशन में 6 पोर्ट या बंदरगाह के मध्य ग्रीन शिपिंग कॉरिडोर बनाना है। इन कॉरिडोर्स में वे शिप्स जाएंगे जो ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन नहीं करते। अब 22 कंट्रीज ने इस डिक्लेरेशन में साइन कर दिया है, लेकिन इंडिया ने अभी भी साइन नहीं किया है। आगे जानते हैं क्रिटिकल नॉइज ट्रीटमेंट एल्गोरिथम के बारे में। ये एक्सोप्लैनेट को स्टडी करता है पर्टिकुलर एल्गोरिथम के माध्यम से। यह एल्गोरिथम अर्थ के एटमॉस्फेयर में उत्पन्न नॉइज डिस्टर्बेंस को कम कर देता है। आगे बात करते हैं एक्सरसाइज शक्ति 2021 के बारे में। ये इंडिया और फ्रांस के मध्य होने वाली एक्सरसाइज है। 2 साल में एक बार होती है। ये आर्मी की एक्सरसाइज है। इसका फोकस काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन पर होता है। अब फ्रांस के साथ ही नेवी में एक्सरसाइज वरुण तथा एयरफोर्स में एक्सरसाइज गरुण की जाती है। आगे बात करते हैं APEC Asia Pacific Economic Forum के बारे में। इसे हाल ही में होस्ट किया है न्यूजीलैंड ने। इसे 1989 में बनाया गया था। इसमें टोटल 21 कंट्रीज हैं। याद रखिएगा इंडिया इसका मेंबर नहीं है। आगे है digital Atlantic charter initiative. This initiative focus on supporting countries to project and ensure the resilience of their critical infrastructure. मतलब देखिए इसमें जो अटलांटिक चार्टर है ना, वह 1939 से 45 के मध्य यूके और यूएसए के मध्य पोस्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो वर्ल्ड होगा उसके विजन की बात करता है। तो हाल ही में डिजिटल अटलांटिक चार्टर इनिशिएटिव ऐसे वर्ल्ड के निर्माण की बात करता है जो मोर रेजिलिएंट है। आगे बताइए ओनाके ओबावा के बारे में। तो कर्नाटक गवर्नमेंट ओनाके ओबावा नामक फेस्टिवल मनाएगी। ओनाके ओबावा एक वुमन वॉरियर थी जो हैदर अली की सेना से अकेले लड़ी थी चित्रदुर्ग फोर्ट को बचाने के लिए। इसमें ओनाके ओबावा में ओबावा का मतलब होता है मूसल। ये अपने मूसल से ही लड़ी थी सेनाओं से। तो याद रखिएगा ओनाके ओबावा कर्नाटक की वुमन वॉरियर हैं।
अब जनजाति गौरव दिवस कब मनाया जाता है? 15 नवंबर को। रांची में ट्राइबल फ्रीडम फाइटर म्यूजियम भी स्टैब्लिश किया गया है इसके लिए। आगे है zero emission vehicle transition council, जो 20 नवंबर 2020 में बना। हाल ही में कॉप 26 में नीति आयोग ने इसमें पार्टिसिपेट किया। Zero emission vehicle council aims to bring together ministers and representative of some of the world's largest automobile market. मतलब देशों के ऑटोमोबाइल मार्केट के बड़ी हस्तियां इसमें शामिल होंगी और उनका ध्यान इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की तरफ केंद्रित किया जाएगा ताकि वे ऑटोमोबाइल्स में रिन्यूएबल एनर्जी को लाने में सहायक हों। आगे जानते हैं डी टी टी आई के बारे में, defence technology and trade initiative. यह इनिशिएटिव 2012 में शुरू किया गया था। इंडिया और यूएसए ने मिलकर शुरू किया था इसे। आगे जानते हैं इसी सानेस के बारे में। ये ईस्टर्न ग्रीनलैंड में मिली डायनासोर की स्पीसीज है। यह नई प्रजाति है डायनासोर की जो जेमसन लैंड में मिली है। ये डायनासोर शाकाहारी होते थे। आगे आता है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स। इसे जर्मन वॉच रिलीज करता है। It aims to enhance transparency in international climate politics. ये चार कैटेगरीज में अपना एनालिसिस करता है, जिसमें ग्रीन हाउस गैस एमिशन को 40%, रिन्यूएबल एनर्जी को 20%, एनर्जी यूज को 20% और क्लाइमेट पॉलिसीज को 20% का वेटेज दिया जाता है। इसमें रैंकिंग के अनुसार पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर किसी भी देश को रैंक नहीं मिली है। फोर्थ स्थान पर है डेनमार्क और इंडिया है टेंथ स्थान पर। मतलब हम अच्छा कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज को रिकवर करने के लिए। आगे जानते हैं I N S वेला के बारे में। ये प्रोजेक्ट 75 के तहत स्कॉर्पियन सबमरीन है जो स्टील टेक्नोलॉजी से युक्त है। एंटी शिप मिसाइल भी लॉन्च करती है और टॉर्पेडो भी है इसमें। ये सरफेस में रहकर भी मिसाइल लॉन्च कर सकती है और वाटर के अंदर भी। प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत कुछ अन्य सबमरीन्स भी हैं। टोटल छः हैं इसमें। I N S Vela, I N S Vagir, I N S Vagsheer, I N S Karanj, I N S Kalvari और I N S Khanderi. आगे जानते हैं वर्ल्ड टेबल टेनिस टूर्नामेंट के बारे में। इसे 1926 में शुरू किया गया था। इसमें हाल ही में वुमेन्स डबल में मनिका बत्रा और अर्चना गिरीश ने जीत हासिल की है। अब इस मंथ स्माइल स्कीम न्यूज़ में थी। आगे बात करते हैं उनामा के बारे में। United Nations Assistance Mission in Afghanistan 2002 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। इसने हाल ही में अफगानिस्तान में उपस्थित वुमेन एक्टिविस्ट की तारीफ की है उनके वर्क के लिए। उनामा की स्थापना अफगानिस्तान को रिक्रिएट करने के लिए की गई थी।
ग्लोबल रेजिलियंस इंडेक्स इनिशिएटिव, ये कॉप 26 में सामने आया था। ये क्लाइमेट चेंज से हुए नुकसान का अनुमान लगाएगा। आगे जानते हैं लीड इट के बारे में। Leadership group for industrial transition, इसका समिट 2021 में हुआ। इसे स्वीडन और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलकर United Nation secretary general climate action summit में न्यूयॉर्क 2019 में लॉन्च किया गया। इसका एम है to promote low carbon transition. इसमें मेंबर कंट्रीज हैं 16, 19 कंपनीज भी इसमें उपस्थित हैं, जिन कंपनीज में महिंद्रा, स्पाइस जेट और डालमिया सीमेंट जैसी इंडियन कंपनीज भी मौजूद हैं। आगे बात करते हैं यूनेस्को's क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क के बारे में। हाल ही में श्रीनगर को क्राफ्ट एंड फोक Art की कैटेगरी में यूनेस्को's क्रिएटिव सिटी नेटवर्क का दर्जा दिया गया है। अब भारत में श्रीनगर के अलावा इससे पहले भी 5 और शहरों को यह दर्जा दिया जा चुका है अलग-अलग कैटेगरी में। इसमें जयपुर को भी श्रीनगर की तरह ही craft and folk art category में दर्जा मिला, वाराणसी को म्यूजिक के क्षेत्र में, चेन्नई को म्यूजिक के क्षेत्र में, मुंबई को फिल्म के क्षेत्र में और हैदराबाद को गैस्ट्रोनॉमी के क्षेत्र में यह दर्जा मिला है। यूनेस्को क्रिएटिव सिटी का दर्जा 7 कैटेगरी में देता है। पहला है क्रिएटिव सिटी ऑफ डिजाइन, दूसरा क्रिएटिव सिटी ऑफ लिटरेचर, तीसरा क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूजिक, चौथा creative city of media art, पांचवा क्रिएटिव सिटी ऑफ फिल्म, छठा creative city of craft and folk art, सातवां क्रिएटिव सिटी ऑफ गैस्ट्रोनॉमी। अब 2004 में हुए इस इनिशिएटिव का उद्देश्य क्या है? तो क्रिएटिव सिटी का दर्जा इसलिए दिया जाता है ताकि विभिन्न सिटीज़ आपस में कोलैबोरेट करके sustainable urban development, social inclusion और कल्चरल वाइब्रेंसी को प्राप्त करने में आपस में सहयोग कर सकें। अगला आर्टिकल है लीड्स रिपोर्ट 2021 के बारे में। इसे ministry of commerce and industries के द्वारा लॉन्च किया जाता है। इसमें लीड्स का फुल फॉर्म है logistics ease across different states, मतलब विभिन्न राज्यों में लॉजिस्टिक्स को लाने ले जाने के लिए कितना सुविधाएं दी गई हैं उन्हें बताता है ये। यह रैंक इस आधार पर की जाती है कि किसी भी राज्य में इंफ्रास्ट्रक्चर, सर्विसेज, ऑपरेटिंग तथा रेगुलेटरी इन्वायरमेंट कितना अच्छा है। अब इनमें 3 कैटेगरी में स्टेट्स को डिवाइड किया गया है। पहली कैटेगरी है north east state and Himalayan union territory. इसमें पहला स्थान जम्मू कश्मीर को मिला है और उसके बाद है सिक्किम तथा मेघालय। दूसरी कैटेगरी है नॉर्मल स्टेट, जिसमें गुजरात को पहला स्थान है, फिर हरियाणा और पंजाब आते हैं। तीसरी कैटेगरी है अदर यूनियन टेरिटरीज, इसमें पहला स्थान मिला है दिल्ली को।
आगे जानते हैं tele law on wheels campaign के बारे में। ये टेले लॉ ऐप के द्वारा आम जन को डायरेक्टली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या कनेक्टिविटी के माध्यम से कानूनी सलाह प्राप्त करने का एक जरिया है। इसमें कोई भी व्यक्ति कानूनी सलाह लॉयर्स के माध्यम से वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा प्राप्त कर सकता है। मतलब इस ऐप में कि कोई भी लॉयर है, यदि वह अपनी कानूनी सलाह देना चाहता है तो वह भी रजिस्टर हो सकता है, और किसी व्यक्ति को कानूनी सलाह लेनी है तो वह स्वयं के मोबाइल से ही या फिर कॉमन सर्विस सेंटर्स में जाकर भी इंटरेक्ट कर सकता है। आगे जानते हैं सेंट्रल सेक्टर प्लान स्कीम के बारे में। ये स्कीम दिव्यांगजनों से संबंधित है। इसमें दिव्यांगजनों को जो भी सर्विस प्रोवाइडर्स या गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ सर्विस प्रोवाइड करते हैं उन्हें दिव्यांगजनों के प्रति संवेदनशील बनाया जाएगा ताकि वे उन्हें अच्छी सर्विस प्रोवाइड करें। इसमें ट्रेनिंग मॉड्यूल तैयार किया जाएगा रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के माध्यम से। अब रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में जान लें तो यह ministry of social justice and empowerment के तहत एक सांविधिक निकाय है और रजिस्टर्ड सोसाइटी है 1986 के एक्ट के तहत। आगे जानते हैं स्टार कॉलेज स्कीम के बारे में। एक्चुअली इसका पूरा नाम है स्टार कॉलेज स्कीम डीबीटी, क्योंकि इसे शुरू किया है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने। इसमें कॉलेज में साइंस एंड इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए department of biotechnology incentive provide करता है। आगे जानते हैं कादर ट्राइब के बारे में। ये केरल और तमिलनाडु में पाई जाने वाली ट्राइब है। केरल ने इन्हें पीवीटीजी का दर्जा दिया है, लेकिन तमिलनाडु ने नहीं दिया। ये मुख्यतः फॉरेस्ट में रहते हैं और खेती नहीं करते और सामान्यतः हिंदू मान्यताओं को मानते हुए पूजा करते हैं अयप्पन की, काली की और मलावजी देवों की। आगे जानते हैं network for greening the financial system के बारे में। ये आरबीआई ने पब्लिश किया है। इसके द्वारा आरबीआई ने network for greening the financial system declaration को सपोर्ट किया है। इसके तहत आरबीआई कह रहा है कि आरबीआई से एसोसिएट सभी फाइनेंशियल सेक्टर एंटरप्राइज उन क्षेत्रों में ज़्यादा फाइनेंस करेंगे जो लो कार्बन एमिशन करते हैं, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी पर ज़्यादा फोकस होगा। अब बताइए कि किस देश ने नॉन मुस्लिम्स को सिविल मैरिज करने के लिए अलाउ कर दिया है। यह है अबू धाबी, जो यूएई में स्थित है। अब जानते हैं काहो विलेज के बारे में। तो इंडिया चाइना बॉर्डर पर स्थित है यह काहो विलेज। यह अरुणाचल प्रदेश की एनजीओ डिस्ट्रिक्ट में है। इसमें हाल ही में अरुणाचल प्रदेश की सरकार डॉक्यूमेंट्री तैयार कर रही है। अब जानते हैं इंडियन फ्लैगशिप टर्टल के बारे में। इसका साइज 350 मिलीमीटर का है, मतलब छोटा कछुआ है ये, जो कि भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार में पाया जाता है। ये शांत समुद्री जल में मिलता है, मीठे पानी में भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर समुद्री खारे पानी में और रेतीली क्षेत्रों में पाया जाता है। साफ पानी की अपेक्षा मटमैले पानी में ज़्यादा रहता है। आईयूसीएन की लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट्स में अपेंडिक्स 2 में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में शेड्यूल्ड 1 में उपस्थित है। ये न्यूज़ में इसलिए है कि इसे मीट और मेडिसिन के लिए मारा जा रहा है।
आगे जानते हैं टेक्निकल टेक्सटाइल के बारे में। तो टेक्निकल टेक्सटाइल क्या होते हैं? ये ऐसे कपड़े होते हैं जो किसी पर्टिकुलर ज़रूरत के लिए पहने जाते हैं, ना कि फैशन के लिए। जैसे किसी फायर वर्क के लिए अलग कपड़े बनाए जाते हैं, लेबोरेटरीज में काम करने के लिए, केमिकल्स के साथ काम करने के लिए अलग कपड़े बनते हैं। तो ये जो टेक्निकल टेक्सटाइल है उसको एक्सपोर्ट करने के लिए टारगेट रखा गया है कि अगले तीन साल में उसका एक्सपोर्ट पाँच परसेंट तक बढ़ाना है। अभी के आंकड़े ऐसे हैं कि इंडिया का total share six percent of the world technical textile है, मतलब वर्ल्ड के टेक्निकल टेक्सटाइल में छः परसेंट की हिस्सेदारी भारत की है। अब इसके लिए नेशनल टेक्निकल टेक्सटाइल मिशन 2020 फरवरी में लॉन्च किया गया था। आगे बात करते हैं नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल के बारे में। ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है। इसे कंपनी एक्ट 2013 में सेक्शन 408 के अंतर्गत बनाया गया। National company law tribunal V Balakrishnan Irani समिति की सिफारिश पर बना है। इसके चेयरमैन और मेंबर्स का कार्यकाल पाँच वर्ष तक या पैंसठ वर्ष की उम्र तक होता है। यह ट्रिब्यूनल कंपनी लॉ और इंसॉल्वेंसी लॉ के मैटर से डील करता है। इसके निर्णय के खिलाफ भी अपील की जा सकती है। यदि इसके खिलाफ अपील करनी है तो national company law appellate tribunal में होती है और उसके खिलाफ भी अपील सुप्रीम कोर्ट में की जाती है। और अपील का ऑप्शन होने के कारण ही इसकी आलोचना भी की जाती है कई बार। आगे जानते हैं वनियार कम्युनिटी के बारे में। ये तमिलनाडु की कम्युनिटी है जो 25% ऑफ तमिलनाडु पॉपुलेशन को कवर करती है। मतलब तमिलनाडु की जनसंख्या का 25% वानियार कम्युनिटी का है। लेकिन अभी भी इतनी जनसंख्या होने के बाद भी ये सोशली बैकवर्ड क्लास है। आगे जानते हैं L Z T F L one के बारे में। यह एक जीन है जो साउथ एशियन लोगों में पाया जाता है, लेकिन इस जीन का होना साउथ एशियन लोगों के लिए खतरनाक सिद्ध हो रहा है, क्योंकि देखा गया है कि यह जीन जिन भी लोगों में पाया जाता है उस क्षेत्र में कोविड नाइन्टीन के कारण डेथ रेट बहुत अधिक है, अधिक मृत्यु हो रही है वहाँ। आगे जाने आदि शंकराचार्य के बारे में। इनका 12 फुट लंबा स्टैच्यू केदारनाथ में एस्टेब्लिश किया गया। यहाँ इसलिए एस्टेब्लिश किया गया क्योंकि यहाँ पर इन्होंने नाइन्थ सेंचुरी एडी में बत्तीस वर्ष की उम्र में समाधि ली थी। आगे जानते हैं मोलनुपिराविर के बारे में। ये कोविड नाइन्टीन के लिए मददगार दवा है। एक तरह से ये मेडिसिन का ग्रुप है, ग्रुप ऑफ मेडिसिन है, जिसे न्यूक्लियोसाइड एनालोगस कहते हैं। ये इस तरह से काम करती है दवा कि वायरस में जो आरएनए की कॉपीज बनाती है, आरएनए का रेप्लिकेशन होता है, उसमें यह एरर क्रिएट कर देता है, जिसके कारण वायरस अपनी कॉपीज बनाना बंद कर देता है। आगे जानते हैं सर्विकल कैंसर के बारे में। ये महिलाओं में ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के माध्यम से होता है। हाल ही में रिसर्चर्स ने पाया कि ह्यूमन पेपिलोमा वायरस वैक्सीन को लगाकर महिलाओं में सर्विकल कैंसर होने से रोका जा सकता है।
आगे जानते हैं ग्लोबल मीथेन प्लेज के बारे में। ये कॉप 26 में सामने आया। इस प्लेज के अनुसार 2020 को बेस मानकर 2030 तक 30% की कमी करनी है मीथेन एमिशन में। लेकिन इस प्लेज में चाइना, रसिया और इंडिया जैसे बड़े देशों ने अभी तक साइन नहीं किया है। इस ग्लोबल मीथेन प्लेज को इंट्रोड्यूस किया था यूनाइटेड स्टेट और यूरोपियन यूनियन ने साथ मिलकर। अब ये एक फैक्ट याद रखिएगा कि 25% ऑफ ग्लोबल वार्मिंग मीथेन के कारण होती है। आगे बताइए कामेंग रिवर कहाँ स्थित है? ये ब्रह्मपुत्र के दाएँ से मिलने वाली सहायक नदी है। ये ओरिजिनेट होती है अरुणाचल प्रदेश से और असम में ब्रह्मपुत्र नदी में जाकर मिलती है। आगे जानते हैं Y one two seven zero four Visakhapatnam के बारे में। ये 163 मीटर लॉन्ग वारशिप है जो प्रोजेक्ट 15 बी के तहत बनाया गया है। ये गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर भी है। इसमें प्रोजेक्ट 15 बी 2011 में शुरू किया गया था, जिसमें चार शिप्स बननी थी। इसमें विशाखापट्टनम बन गई। अब सूरत, इम्फाल और मोरमुगांव नाम से भी शिप्स बनना बाकी है। अगला आर्टिकल है विसल ब्लोअर पोर्टल के बारे में। यह विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन एक्ट 2014 के अंतर्गत आया है। यह पोर्टल विजिलेंस अवेयरनेस वीक 2021 के तहत लॉन्च किया गया है। आगे बताइए जुआरी ब्रिज कहाँ स्थित है? ये जुआरी रिवर पर स्थित है, जो गोवा की सबसे बड़ी नदी है। यह इंडिया का सबसे चौड़ा ब्रिज होगा। अब हाल ही में आयुष्मान भारत योजना को एक्सटेंड कर दिया गया है और एक्सटेंड करके CRPF, CAPF, BSF, SSB, CISF, NSG, ITBP आदि सुरक्षा गार्डों को भी यह इंश्योरेंस स्कीम प्रोवाइड की जा रही है। आगे जानते हैं पकलदुल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में। मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने इसे इनॉग्रेट किया। ये यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर में है। ये मरुसुदर रिवर पर उपस्थित है। मरुसुदर रिवर चेनाब नदी की सहायक नदी है। इसकी कैपेसिटी 1000 मेगावाट होगी। अब बताइए ग्लासगो ग्लेशियर कहाँ उपस्थित है? तो कॉप 26 जो हुआ था वह स्कॉटलैंड के ग्लासगो में हुआ था। तो उसी नाम से एक ग्लेशियर का नाम दिया गया है अंटार्कटिका में, जो 100 किलोमीटर लंबा ग्लेशियर है। अब जितनी भी क्लाइमेट चेंज पर समिट होती है ना, उन शहरों के नाम के आधार पर ही अंटार्कटिका के बहुत से ग्लेशियर्स के नाम रख दिए जाते हैं। देखा भी गया है कि इन ग्लेशियर्स ने अपना 25% एरिया ग्लोबल वार्मिंग के कारण खो दिया है। आगे है डेयरी सहकार स्कीम। इसे यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेशन ने लॉन्च किया। इसका इम्प्लीमेंटेशन का काम करेगा NCDC, national cooperative development corporation. Dairy Sahakar scheme में मिल्क, मिल्क से रिलेटेड प्रोडक्ट्स आदि के लिए इंसेंटिव्स दिए जाएँगे। साथ ही डेयरी से रिलेटेड अन्य स्कीम्स को भी इसमें शामिल किया जाएगा।
आगे जानते हैं आयरिस के बारे में। कॉप 26 समिट में आयरिस सामने आया, जिसका फुल फॉर्म है infrastructure for resilient island states. IRIS का उद्देश्य है कि सिटीज़ को क्लाइमेट रेजिलिएंट तरीके से डेवलप करना है, मतलब वे क्लाइमेट चेंज को बियर कर पाएँ अच्छे से। अब आयरिस जो है वह सिटीज़ को इस तरीके से डेवलप करने के लिए इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किया करेगा, कोई इंसेंटिव नहीं देगा, बस इन्फॉर्मेशन और नॉलेज प्रोवाइड करेगा। यह इनिशिएटिव है इंडिया के C D R I coalition for disaster resilient infrastructure का। आगे जानते हैं भाषा संगम इनिशिएटिव फॉर स्कूल्स के बारे में। यह मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का प्रोग्राम है जिसे डेवलप किया है एन सी ई आर टी ने। इसके तहत मदर टंग के अलावा हमारे संविधान में उल्लिखित 22 भाषाओं में से किसी भी एक भाषा की लैंग्वेज के बारे में बच्चों को ज्ञान होना चाहिए। इसी के लिए भाषा संगम मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया, जिसे department of higher education and my government ने मिलकर लॉन्च किया है। यह एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान का हिस्सा है जो 2015 में शुरू किया गया था। आगे जानते हैं सागर निधि के बारे में। ये 2008 में कमीशन किया गया था। ये एक रिसर्च वेसल है जो अंटार्कटिका में रिसर्च करता है। ये ice strengthened multi disciplinary vessel है। ये आइस को तोड़ते हुए तो नहीं जाता, लेकिन जो सामने आइस हैं उन्हें हटाते हुए आगे जाने की इसमें क्षमता है। इसे नियोट द्वारा ऑपरेट किया जाता है, national institute of ocean technology. November 1993 में इसे बनाया गया था। ये ऑटोनॉमस सोसाइटी है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत आती है। अब सागर निधि के समान ही सागर पूर्वी और सागर पश्चिमी भी रिसर्च वेसल्स ही हैं। आगे बात करते हैं मीलू डियर के बारे में। ये रेयर और एंडेंजर्ड स्पीसीज है। इसे पी डेविड्स डियर भी कहते हैं। ये चाइना की रिवर वैली में ही मिलते हैं सिर्फ। आईयूसीएन में एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड का दर्जा है इन्हें, मतलब ये डियर्स लगभग लुप्त हो चुके थे, लेकिन चाइना के अच्छे प्रयासों से अब इनकी संख्या बढ़ रही है। आगे बताइए, क्लाइमेट चेंज डिस्क्लोजर लॉ किस देश ने लाया था? न्यूजीलैंड ने। हाल ही में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज भी न्यूज़ में था। आगे बात करते हैं समुद्रयान मिशन के बारे में। ये इंडिया का पहला मैंड ओशियन मिशन है। इसमें मनुष्यों के साथ सबमरीन्स को समुद्र के नीचे भेजा जाएगा और वे 6000 मीटर, मतलब समुद्र के नीचे 6 किलोमीटर नीचे जाकर खोज करेंगे। मुख्यतः खनिजों की खोज होगी इसमें। अब जिस व्हीकल से यह समुद्रयान मिशन भेजा जा रहा है उस व्हीकल का नाम है मत्स्य 6000। ये इंडिजिनसली डेवलप किया गया व्हीकल है। तो ये थे सारे Currentaffairs नवंबर माह के। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना, अभी बहुत कुछ आना बाकी है। तो आज के लिए चलता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for listening.